Hello everyone, welcome to Pratik IQ. आज हम लोग देखेंगे current affair for UPSI. इसमें हम लोग यूपी से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर बनेंगे उसको कवर करेंगे और आज का लेक्चर इस सीरीज का पार्ट वन है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। यूपी सरकार ने राज्य में सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए 15 सितंबर से 15 नवंबर 2021 तक अभियान चलाने का निर्णय लिया है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि यूपी सरकार ने राज्य में सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए कब से कब तक अभियान चलाने का निर्णय लिया है, तो आपका आंसर क्या होगा? 15 सितंबर से 15 नवंबर 2021 तक। नेक्स्ट आते हैं, पेप्सिको ने Uttar pradesh में स्थापित किया 814 करोड़ रुपए का फूड प्लांट। किस कंपनी ने Uttar pradesh में फूड प्लांट स्थापित किया है? तो पेप्सिको ने। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी ने मोदी जी के जन्मदिन सेवा दिवस के अवसर पर स्पिन नामक एक अनूठी योजना शुरू की। केवीआईसी ने मोदी जी के जन्मदिन सेवा दिवस के अवसर पर कौन सी अनूठी योजना शुरू की? तो स्पिन नामक एक अनूठी योजना शुरू की। नेक्स्ट आते हैं, यूपी सरकार जेवर हवाई अड्डे के पास 250 एकड़ में इलेक्ट्रॉनिक पार्क स्थापित करेगी। यूपी सरकार जेवर हवाई अड्डे के पास 250 एकड़ में क्या स्थापित करेगी? इलेक्ट्रॉनिक पार्क स्थापित करेगी। नेक्स्ट आते हैं, मोदी जी ने 14 सितंबर 2021 को अलीगढ़ में राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय और डिफेंस कॉरिडोर का शिलान्यास किया। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों बनता है? क्योंकि मोदी जी ने किया है। और क्या किया है मोदी जी ने अलीगढ़ में? तो एक तो राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय और दूसरा डिफेंस कॉरिडोर का शिलान्यास किया। नेक्स्ट आते हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में मिशन शक्ति चरण तीन के तहत निर्भया एक पहल कार्यक्रम की शुरुआत की। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने लखनऊ में मिशन शक्ति चरण थ्री के तहत कौन से कार्यक्रम की शुरुआत की? तो निर्भया एक पहल। नेक्स्ट आते हैं, Uttar pradesh सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम चांस है कि एग्जाम में इससे क्वेश्चन बने। Uttar pradesh सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। नेक्स्ट आते हैं, Uttar pradesh में पहला आयुष विश्वविद्यालय गोरखपुर में बनेगा। पहला आयुष विश्वविद्यालय Uttar pradesh में कहाँ बनेगा? तो गोरखपुर में बनेगा। नेक्स्ट आते हैं, चौरासी कोसी मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित किया गया। चौरासी कोसी मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग घोषित किया गया, आपको इसे याद करना होगा। नेक्स्ट आते हैं, Uttar pradesh के क्रिकेटर सुरेश रैना की आत्मकथा का नाम क्या है? तो we live what life taught me. Suresh Raina की आत्मकथा का नाम क्या है? We live what life taught me. ये मैंने इसलिए लिया है यूपी के करंट अफेयर में क्योंकि सुरेश रैना कहाँ से? यूपी से है। नेक्स्ट आते हैं, अनूप चंद्र पांडे को चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया। अभी चुनाव आयुक्त कौन है? तो अनूप चंद्र पांडे। और यूपी के current affairs मैंने इसलिए लिया है कि पहले ये योगी जी के अंदर काम कर चुके हैं। नेक्स्ट है अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना कौन से सरकार की है? तो यूपी सरकार की है। अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना यूपी सरकार की है। अगर आपसे पूछते कि जो अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना है कौन से नदी पे है, तो धसान नदी पे। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। धसान, धसान नदी पे कौन सी, कौन सी सिंचाई परियोजना है? तो अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना। नेक्स्ट आते हैं, काला नमक चावल महोत्सव Uttar pradesh में आयोजित किया गया। काला नमक चावल कहाँ पे आयोजित किया गया? तो Uttar pradesh में। और Uttar pradesh में कहाँ? तो सिद्धार्थनगर। Uttar pradesh में कहाँ? सिद्धार्थ नगर। नेक्स्ट आते हैं, यूपी सरकार ने यूपीएफपीओ शक्ति पोर्टल लॉन्च किया किसानों के लिए। यूपी सरकार ने यूपीएफपीओ शक्ति पोर्टल लॉन्च किया किसके लिए? किसानों के लिए। नेक्स्ट आते हैं, केला महोत्सव यूपी सरकार ने आयोजित किया 22 से 25 मार्च 2021 तक। आपसे पूछ देगा कि केला महोत्सव कब से कब तक मनाया गया, तो आपको डेट याद करना है 22 से 25 मार्च 2021 तक। नेक्स्ट है आपका योगी आदित्यनाथ ने 27 मार्च 2021 को गोरखपुर में शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान का उद्घाटन किया। किसने 27 मार्च 2021 को गोरखपुर, गोरखपुर में शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान का उद्घाटन, उद्घाटन किया? तो योगी आदित्यनाथ जी ने। नेक्स्ट आते हैं, पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा महाराजा सुहेलदेव स्मारक की नींव रखी गई। पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा महाराजा सुहेलदेव स्मारक की नींव रखी गई। नेक्स्ट है हमारा, योगी आदित्यनाथ ने मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना 2021 का शुभारंभ किया। इस योजना के तहत छात्र IAS, PCS, NDA, CDS, NEET और जेई जैसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। कौन सा स्कीम है? मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना 2021। नेक्स्ट आते हैं, यूपी के श्रावस्ती जिले ने दिसंबर 2020 में नीति आयोग के आकांक्षी जिला रैंकिंग, रैंकिंग में टॉप किया। किसने टॉप किया था, कौन से जिले ने? तो श्रावस्ती जिले ने। नेक्स्ट आते हैं, Uttar pradesh की झांकी को गणतंत्र दिवस परेड पर सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया और इसका थीम क्या था? अयोध्या Uttar pradesh की सांस्कृतिक विरासत। Uttar pradesh की झांकी को गणतंत्र दिवस परेड पर सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया, जिसका थीम था अयोध्या Uttar pradesh की सांस्कृतिक विरासत। नेक्स्ट आते हैं, भारत का पहला मेगा लेदर पार्क कानपुर में स्थापित किया जाएगा। तो भारत का पहला मेगा लेदर पार्क कहाँ बनेगा? तो यूपी के कानपुर में।
नेक्स्ट आते हैं यूपी के दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर माँ बाराही देवी धाम किया गया। यूपी के दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर माँ बाराही देवी धाम किया गया। नेक्स्ट है यूपी के अयोध्या में सरयू नदी पर रामायण क्रूज सेवा शुरू की जाएगी। आपको क्या याद करना है कि यूपी के अयोध्या में कौन से नदी पर रामायण क्रूज सेवा शुरू की जाएगी? तो सरयू नदी पे। नेक्स्ट आते हैं पीलीभीत टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। कौन से टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व। नेक्स्ट आते हैं लखनऊ में महिला बाजार बनाया जाएगा। महिला बाजार यूपी के कौन से जिले में बनाया जाएगा? तो लखनऊ में। नेक्स्ट आते हैं हरिओम गुप्ता ने, हरिओम गुप्ता जो कि कानपुर से हैं, उनके गणितीय फॉर्मूले को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थान मिल, स्थान मिला है। आपसे यही पूछेगा कि हरिओम हरिओम गुप्ता कहाँ से बिलोंग्स करते हैं? तो कहाँ से करते हैं? कानपुर से। और उन्हें किस चीज़ के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थान मिला है? तो उनके गणितीय फॉर्मूले को। नेक्स्ट आते हैं कानपुर में पहले महिला बस ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे पहले यूपी में कहाँ पे पहले महिला बस ड्राइविंग ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया? तो कानपुर में। नेक्स्ट आते हैं यूपी सरकार ने उद्यम सारथी mobile app लॉन्च किया है यूथ की सहायता के लिए to explore self employment opportunity. कौन सा mobile app लॉन्च हुआ है? उद्यम सारथी। नेक्स्ट आते हैं कर्मयोगी स्कीम लखनऊ यूनिवर्सिटी ने लॉन्च किया। कर्मयोगी स्कीम किसने लॉन्च किया? तो लखनऊ यूनिवर्सिटी ने। नेक्स्ट आते हैं लखनऊ म्यूनिसिपल निगम ने थैला बैंक लॉन्च किया और लखनऊ ने म्यूनिसिपल बॉन्ड भी लॉन्च किया और ऐसा करने वाला नवा शहर पहना, नवा शहर बना। और पहला कौन था? बेंगलोर। तो याद क्या रखना है आपको यहाँ पे, थैला बैंक लॉन्च किसने किया? तो लखनऊ नगर निगम ने, लखनऊ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन या निगम। और लखनऊ ने म्यूनिसिपल बॉन्ड भी लॉन्च किया और ऐसा करने वाला वो इंडिया का नौवां शहर बना। और पहला कौन था? बेंगलोर। नेक्स्ट आते हैं योगी राज बाबा गंभीरनाथ ऑडिटोरियम कल्चरल सेंटर कहाँ बना है? तो यूपी के गोरखपुर में बना है। Yogi Raj Baba Gambhirnath auditorium cultural centre कहाँ बना है? तो यूपी के गोरखपुर में। नेक्स्ट आते हैं Uttar pradesh ने पवित्र पुस्तक रामायण के वैश्विक विश्वकोश ग्लोबल इंसाइक्लोपीडिया का शुभारंभ किया। Uttar pradesh ने कौन से पवित्र पुस्तक के ग्लोबल इंसाइक्लोपीडिया का शुभारंभ किया? तो रामायण।
और आज के आखिरी क्वेश्चन, आखिरी current अफेयर पे आते हैं। स्वीडिश कंपनी आइकिया नोएडा में अपना स्टोर खोलेगी। कौन सी कंपनी नोएडा में अपना स्टोर खोलेगी? तो स्वीडन की कंपनी है कौन? आइकिया। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।